Chucky B.
OnePlus Ace 2v या तो Nord 3 जो हाल ही में लॉन्च हुआ है। Fast refresh rate OLED display, flagship processor, 64 megapixel triple camera setup, good in design, huge battery, affordable price and many more. दोस्तों आज मैं OnePlus Ace 2v या तो फिर Nord 3 का unboxing और डिटेल review बताने वाला हूं, जो जल्द ही इंडिया में OnePlus Nord 3 के नाम से लॉन्च होने वाला है। मेरा नाम milan है और आप देख रहे हैं techiestreet. और जैसे कि आपको पता है लेटेस्ट न्यू अपडेट सबसे पहले हमारी ही चैनल में देखने मिलते हैं, तो ऐसे ही लेटेस्ट न्यू अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला गिव अवे देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल कर दीजिए, हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट ऑसम टेक अपडेट की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जैसे हम नया वीडियो अपलोड करते हैं। तो सबसे पहले unboxing से ही शुरू कर लेते हैं। तो ये है OnePlus Ace 2v का रेड कलर में बॉक्स जो इंडिया में Nord 3 के नाम से आएगा। बॉक्स के लीड को ओपन कर लेते हैं। बॉक्स कंटेंट देखें तो 80 वोल्ट का सुपर वुक पावर एडेप्टर मिल जाता है, टाइप सी टू एक केबल मिल जाएगा, SIM ejector tool, black colour में प्रोटेक्टिव केस और वन प्लस के स्टिकर्स और कुछ डॉक्यूमेंटेशंस मिल जाते हैं। बस बॉक्स में यही सब कुछ मिलता है। अब बात करते हैं OnePlus Ace 2v या तो फिर Nord 3 के फ्रंट की। OnePlus Nord 3 में डिस्प्ले की बात करें तो 6.74 इंच की सेंट्रल पंच होल स्क्रीन मिल जाती है, लेकिन स्क्रीन दूसरे फोन के कंपेयर में डिफरेंट मिलती है क्योंकि इस स्क्रीन के अराउंड प्लास्टिक का ब्रैकेट देखने को नहीं मिलेगा और इसी वजह से स्क्रीन की जो फ्रेम है वो भी पतली मिलती है और स्क्रीन में चीन भी 1.46 mm तक पतली मिल जाती है और फ्रंट का लुक ऑल स्क्रीन डिस्प्ले जैसा देखने को मिल जाता है। और स्क्रीन यहाँ पे 2.5D curved मिलती है और इसी माइनर से कर्वनेस से इस फोन को इंप्रेसिव लुक मिल जाता है और स्क्रीन की क्वालिटी भी काफी अच्छी मिल जाती है। रेजोल्यूशन 2772 बाई 1240 पिक्सल्स का मिलता है और पिक्सल डेंसिटी 450 ppi की मिल जाती है और स्क्रीन में ब्राइटनेस लेवल भी 1450 निट्स तक मिलता है, यानी सनलाइट में विजिबिलिटी काफी अच्छी मिलेगी और कलर्स भी 1 बिलियन के ऊपर मिल जाते हैं। साथ में 100% DCI P3 white colour gamut भी मिलता है और 1440 हर्ट्ज का PWM dimming feature मिल जाता है, यानी तगड़ा आई प्रोटेक्शन भी मिलता है। साथ में HDR10 plus support भी मिल जाता है और स्क्रीन यहाँ पे शार्प एंड क्लियर मिलती है। कॉन्ट्रास्ट रेशियो भी काफी अच्छा है, यानी व्यूइंग एक्सपीरियंस इस स्क्रीन में काफी अच्छा मिलेगा। और स्क्रीन में पावर कंजम्पशन भी कम होता है क्योंकि रिफ्रेश रेट 40, 45, 60, 90, 120 हर्ट्ज की वेरिएबल मिल जाती है, यानी और ये कंटेंट के ऊपर डिपेंड करता है। और रिफ्रेश रेट को स्विच होने में भी 0.02 सेकंड्स ही लगती है। So everything looks really responsive, यानी पावर कंजम्पशन भी कम होगा और बैटरी भी ज्यादा लंबी चलेगी। साथ में डिस्प्ले में TUV आई प्रोटेक्शन सर्टिफिकेशंस भी मिल जाता है, तो आई प्रोटेक्शन भी स्क्रीन में काफ़ी अच्छा मिलेगा। OnePlus Nord 3 के डिज़ाइन की बात करें तो फ़ोन में दो कलर ऑप्शंस मिल जाते हैं, ग्रीन एंड ब्लैक रॉक। और ये ब्लैक रॉक कलर है जो क्लासिक ब्लैक कलर बेस्ड है और यहाँ पे स्पेशल काइंड ऑफ ग्लास का यूज हुआ है जो टच पे काफ़ी अच्छा फील होता है और साथ में फिंगरप्रिंट के साइन भी आसानी से देखने को नहीं मिलता है। टॉप लेफ्ट में कैमरा मॉड्यूल मिल जाता है जो इस बार डिफरेंट डिजाइन के साथ आता है। यहाँ पे टू सेपरेट सर्कल्स मिल जाते हैं जहां पे तीन कैमरा सेंसर्स लगे हैं।
राइट साइड में फ्लैश और कलर टेम्परेचर लैंप भी मिल जाता है। The design has diamond cut patterns to make it look really nice and simple. Phone का बैक ग्लास का मिल जाता है, लेकिन ये कौन सा ग्लास है ये कंपनी ने मेंशन नहीं किया है। फोन का वेट करीब 191.5 ग्राम्स का है और थिकनेस 8.15 mm की है। और बैक की एज देखें तो स्लाइटली कर्व्ड मिल जाती है, यानी इन हैंड फील भी काफी अच्छी मिलेगी और सिंगल हैंड से होल्ड भी आसानी से कर पाएंगे। OnePlus Nord 3 के परफॉर्मेंस की बात करें तो पावरफुल हार्डवेयर सेटअप मिल जाता है, जहां पे MediaTek Dimensity 9000 processor का यूज हुआ है, जो 4 नैनोमीटर फैब्रिकेशन प्रोसेस पे बना है, जहां पे फिफ्थ जनरेशन 590 APU का यूज हुआ है, यानी बेटर परफॉर्मेंस मिलेगा और पावर एफिशिएंसी भी काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। प्रीवियस जनरेशन के कंपेयर में यहाँ पे परफॉर्मेंस भी काफ़ी तगड़ा मिलेगा। और यहाँ पे OnePlus और MediaTek ने मिलके इस फोन के परफॉर्मेंस को ऑप्टिमाइज किया है। फोन में AnTuTu test देखें तो ten lakh thirty six thousand one forty one AnTuTu score मिल जाता है, जो डायमेंसिटी 9000 वाले फोन्स के कंपेयर में सबसे हाईएस्ट है। This means the phone is very powerful and can handle demanding task easily. साथ में फोन में पावरफुल मेमोरी सेटअप भी मिल जाता है। रैम LPDDR5X मिल जाती है और स्टोरेज UFS 3.1 मिल जाता है और इस कॉम्बिनेशन से फोन में एक्सेलेंट परफॉर्मेंस मिल जाता है। साथ में फोन में self develop memory optimization technology का भी यूज हुआ है और इसी फोन में एक साथ 44 ऐप्स बैकग्राउंड में रन कर सकते हैं विदाउट एनी लैग। इवन यहाँ पे 30 ऐप्स एक साथ सेम टाइम पे ओपन रख सकते हैं या तो मेमोरी में रख सकते हैं। The phone still run smooth without any lag and freezing, यानी फोन का एवरीडे यूज काफी स्मूथ और अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। OnePlus Nord 3 में गेमिंग की बात करें तो ग्लोरी ऑफ किंग और PUBG mobile आसानी से हाई सेटिंग पे खेल सकते हैं, कहीं भी लैग देखने को नहीं मिलती है। Even PUBG mobile high setting यानी high frame rate extreme frame stabilization के साथ खेल सकते हैं। 30 मिनट्स खेलने पे भी एवरेज फ्रेम रेट काफ़ी ज़्यादा मिलती है और परफॉर्मेंस की काफ़ी टासू मिल जाता है, कहीं भी लैग देखने को नहीं मिलेगी। इवन ग्लोरी ऑफ किंग भी आसानी से हाई सेटिंग पे खेल सकते हैं, कहीं भी लैग देखने को नहीं मिलती है। साथ में OnePlus Nord 3 में flagship grade heat dissipation system मिल जाती है, graphite heat sink and liquid cooled heat dissipation VC 4129 square mm large area के साथ आता है। फोन में total heat dissipation area 29,345 square mm तक मिल जाता है, जो नॉर्मल हीट डिसिपेशन एरिया के कंपेयर में 92% हाई मिलता है। साथ में फोन में rear camera, front lens, speaker के लिए स्पेशल हीट डिसिपेशन अरेंजमेंट किया है, यानी अगर आप गेमिंग के लिए फोन हॉरिजॉन्टली होल्ड करते हैं तो भी टेम्परेचर कंट्रोल अच्छा मिलेगा इस फोन में और परफॉर्मेंस भी टासू मिलेगा without any lag. OnePlus Nord 3 में कैमरा की बात करें तो फोन में 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिल जाता है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा मिल जाता है और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस मिल जाता है। और इस डायमेंसिटी 9000 प्रोसेसर में 7 जनरेशन 790 ISP लगी है, So it can process information faster, reduce preview delay and improves HDR capability. साथ में पिक्चर के नॉइस को भी कम करता है, यानी क्लियर पिक्चर मिलेगी। साथ में फोटोज भी हाई क्वालिटीज मिल जाते हैं। आप यहाँ पे सैंपल फोटोज देख सकते हैं। इवन फोन में नाइट में भी अच्छे फोटोज मिल जाते हैं। कॉम्प्लेक्स लाइटिंग में भी पिक्चर अच्छी मिलेगी, लेकिन कई सारे सीन्स में थोड़ी डार्क इमेज मिल जाती है। OnePlus Nord 3 में बैटरी की बात करें तो 5000 mAh की ह्यूज बैटरी मिल जाती है। बैटरी को चार्ज करने के लिए 80 वोट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट मिल जाता है। साथ में फ़ोन में डिफरेंट चार्जिंग मोड्स भी मिल जाते हैं जो डिफरेंट सिचुएशन के लिए मिलते हैं। इस फोन में बैटरी चार्जिंग साइकिल भी ज़्यादा मिल जाती है। इस बैटरी को 1600 बार चार्ज करने के बाद भी 80% बैटरी कैपेसिटी मिलती है, जो 4 साल यूज करने के लिए इनफ है। बैटरी चार्जिंग की बात करें तो बैटरी को 5 मिनट चार्ज करने में 31% तक चार्ज हो जाता है फोन, 10 मिनट्स में 57% और 25 मिनट्स में फुल्ली चार्ज हो जाता है। This means that you can quickly charge the phone during short breaks. So phone में बैटरी तो काफ़ी अच्छी मिलती है। कंक्लूजन पे आए तो OnePlus Nord 3 में फ्लैगशिप एक्सपीरियंस मिल जाता है। फ़ोन की डिज़ाइन भी प्रीमियम मिलती है, ग्लास बैक भी मिल जाता है, साथ में स्क्रीन के अराउंड प्लास्टिक ब्रैकेट भी नहीं मिलता है, साथ में पावरफुल हार्डवेयर मिल जाएगा, गेमिंग फीचर्स भी काफ़ी अच्छी मिलते हैं, कैमरा भी एबो एवरेज मिल जाता है और बैटरी भी यूज है। अब देखना यह है कि इंडिया में कब लॉन्च होता है और कौन सी प्राइस में लॉन्च होता है। तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं OnePlus Nord 3 के बारे में, कौन सा फीचर आपको अच्छा लगा और कौन सी प्राइस में इंडिया में आना चाहिए, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और दोस्तों ऐसे ही लेटेस्ट न्यू अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला गिव अवे देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल करिए, हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट ऑसम टेक अपडेट की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जैसे हम नया वीडियो अपलोड करते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले लेटेस्ट टेक अपडेट के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, have a great day, keep smiling.